भारत में सोने चांदी की कीमतों में तेजी का सिलसिला जारी है। आज चांदी की ही बात कर लें, रिकॉर्ड सत्तासी हजार रुपए प्रति किलो चांदी किलोग्राम के पार पहुँच चुकी है। चांदी में पांच सौ रुपए से ज्यादा का उछाल देखा गया। आखिरकार चांदी में खलबली क्यों मची हुई है, चांदी क्यों इतनी तेजी से आगे बढ़ रही है, इस पर बातचीत और जानकारी लेते हैं Zee Business के कमोडिटी एडिटर मृत्युंजय कुमार झा हमारे साथ हैं। मृत्युंजय, चांदी में ऐसा क्या हो गया जो कीमतों में इतना उछाल है?
देखिए, ज़बरदस्त तेज़ी आई है चांदी की कीमतों में और आज MCX पर चांदी का भाव सत्तासी हज़ार चार सौ रुपये की रिकॉर्ड ऊंचाई के पार चला गया है। मतलब ये कि चांदी का ये भाव इससे पहले कभी दिखा नहीं था। बेतहाशा तेजी का माहौल चांदी में बना है। इसके पीछे कई महत्वपूर्ण वजह हैं जिससे कीमतों को बड़ा सपोर्ट मिला है। पहली और बड़ी वजह यह है कि अमेरिका में जो रिटेल महँगाई के आंकड़े आए वो अनुमान से कम आए, मतलब महँगाई के मोर्चे पर राहत मिली है, महँगाई में महँगाई की रफ्तार धीमी हुई है। इससे इस बात की संभावना बढ़ गई है कि सितंबर के महीने में अमेरिका में ब्याज दरें घट सकती हैं, उससे कीमतों को सपोर्ट मिला। डॉलर कमजोर हुआ, यूएस डॉलर एक महीने के लो पर चला गया, उसने मार्केट के सेंटीमेंट को और मजबूत कर दिया। ये तो रेट कट वाली बात हो गई। इसके अलावा जो एक बड़ी वजह है वो ये कि जो फिजिकल डिमांड है चांदी की, जो हाजिर बाजार में डिमांड है, उसमें बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो रही है। चाइना जो कि एक बड़ा कंज्यूमर है मेटल का, और वहाँ पर लगातार ये, ये संकेत मिल रहे हैं कि आर्थिक हालात को बेहतर करने के लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं। तो अब जो इंडस्ट्रियल डिमांड है चांदी की, उसमें बढ़ोतरी की उम्मीद बढ़ गई है चाइना में और बाकी देशों में, और उसके मुकाबले डिमांड के मुकाबले सप्लाई के हालात बहुत बेहतर नहीं हैं। तो इसको देखते हुए एक फिजिकल डिमांड काफ़ी अच्छी आ रही है, इन्वेस्टमेंट डिमांड से मार्केट को सपोर्ट मिल रहा है। और आप देखिए कि जब गोल्ड में गोल्ड ने ऑल टाइम हाई को टच किया Indian market में, ग्लोबल मार्केट में, तो Indian market में चांदी भी ऑल टाइम हाई पर गई थी, लेकिन ग्लोबल मार्केट में अभी भी चांदी ऑल टाइम हाई से काफी दूर है। तो लिहाजा एक सेंटिमेंटल बूस्ट भी चांदी को मिला है। और जो तमाम एक्सपर्ट हैं बुलियन मार्केट के, उनका मानना है कि अभी भी गोल्ड के मुकाबले चांदी में तेजी की ज्यादा संभावना है, चांदी आउट परफॉर्म कर सकती है। टेक्निकल और फंडामेंटल दोनों एनालिस्ट ये मानते हैं कि चांदी के दाम बढ़ सकते हैं और एक दो महीने में, दो तीन महीने में हो सकता है कि आपको एक लाख रुपए का भाव भी चांदी का दिख जाए।
हम्म तो अब की बार चांदी एक लाख पार, जल्द ही शायद ये संभावना भी हो सकती है सही कि चांदी एक लाख के पार पहुँच जाए, जिस तरीके से फंडामेंटल्स हम देख पा रहे हैं।